दोस्तों, अगर मैं आपको बोलूं कि घर पे बैठे-बैठे काम करके पैसे कमाने का एक ऐसा शानदार और जबरदस्त तरीका भी है जिसमें दोस्तों ना तो आपको YouTube चैनल स्टार्ट करना है, ना आपको ब्लॉगिंग स्टार्ट करनी है, ना आपको एफिलिएट मार्केटिंग स्टार्ट करनी है, बल्कि इन तीनों में से आपको कुछ भी नहीं करना। एक ऐसा अलग और शानदार तरीका है पैसे कमाने का जिसमें आपको एक बार काम करना है और अगर आपने एक बार इस बिजनेस को सेटअप कर लिया तो इस बिजनेस से आप हर महीने घर पे बैठे-बैठे कम से कम पैंतीस हजार से लेके पैंसठ हजार रुपए बड़ी आसानी से कमा सकते हैं। अब आप जानना चाहते हैं कि कौन सा बिजनेस है और कैसे आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं, तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल, मैं हूं एक डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं digital product selling business के बारे में। देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में चार स्टेप्स के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप घर पे बैठे-बैठे digital product selling business को कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे पहले स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि digital product जो सेलिंग बिजनेस है ये एक्चुअली में है क्या और ये काम कैसे करता है। दूसरे स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको digital product business को स्टार्ट करना है और इससे आपको पैसे कमाने हैं तो आप इसको कैसे स्टार्ट कर सकते हैं और कौन से ऐसे बेस्ट digital product है जिनको आप बेच के पैसे कमा सकते हैं। तीसरे स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि ऐसे कौन से प्लेटफॉर्म्स हैं जिन प्लेटफॉर्म के इस्तेमाल करके आप digital product business को बहुत कम इन्वेस्टमेंट से शुरू कर सकते हैं। और अगले स्टेप के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि digital product को आप किन प्लेटफॉर्म्स की मदद से या किन एडवर्टीज प्लेटफॉर्म की मदद से आप बेच सकते हैं और इस बिजनेस की मदद से आप हर महीने पैंतीस हजार से लेके पैंसठ हजार रुपए का रेवेन्यू कैसे जनरेट कर सकते हैं। तो आज के वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। चार स्टेप्स के अंदर ये पूरा बिजनेस मैं आपको प्रैक्टिकली सिखाने वाला हूं। तो अगर आप इस बिजनेस को सीखना चाहते हैं, स्टार्ट करना चाहते हैं, इससे पैसे कमाना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और इसी प्रकार के और वीडियोस लगातार देखने के लिए बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करना, ताकि मैं आपके लिए जो भी वीडियोस अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप देख सकें और सीख सकें। चलिए दोस्तों, अब हम शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की।
ओके, तो यहाँ पे अभी आप दोस्तों देख सकते हैं मैं अपने लैपटॉप पीसी की स्क्रीन पे आ चुका हूं और अब हम यहाँ पे चार स्टेप्स के अंदर ये सीखेंगे कि आप digital product जो सेलिंग बिजनेस होता है उसको आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं और आप कैसे घर पे बैठे बैठे एक बार इस बिजनेस को अगर आपने सेटअप कर लिया तो आप इससे हर महीने कैसे पैंतीस हजार से पैंतालीस हजार रुपए बड़ी आसानी से कमा सकते हैं।
तो पूरा प्रोसेस मैं यहां पे आपको प्रैक्टिकल समझाऊंगा और आपको लाइव बताऊंगा कि कैसे आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। वीडियो थोड़ा लंबा जा सकता है बट वीडियो एंड तक देखने की जरूर कोशिश करना, बिकॉज अगर आपने बीच में छोड़ दिया तो आधी इंफॉर्मेशन हो जाएगी और फिर आप उसको नहीं स्टार्ट कर पाओगे। तो एंड टू एंड मैं आपको यही बोलना चाहता हूं, प्लीज वीडियो एंड तक देखना, लाइक करना एंड शेयर करना, बिकॉज आपका सपोर्ट सबसे इंपॉर्टेंट है और वो आपको देना पड़ेगा अगर आप इसी प्रकार के और वीडियोस देखना चाहते हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, अगर आप इस बिजनेस पे काम करने की कोशिश कर रहे हैं एंड इस बिजनेस से पैसे कमाना चाहते हैं एंड आगे बढ़ना चाहते हैं लाइफ में, तो सबसे इंपॉर्टेंट है आपको थोड़ा मोटिवेशन मिलना चाहिए। तो यहां पे आप दोस्तों देख सकते हैं, मैं अभी लैपटॉप पीछे की स्क्रीन आपको दिख रही होगी एंड ये वाला बिजनेस आइडिया आपके साथ शेयर करने से पहले मैंने कुछ प्रैक्टिकल किया और यहां पे एक प्लेटफॉर्म है जिसके साथ मैंने ये प्रैक्टिकल किया है और इसी प्लेटफॉर्म के साथ मैं आज ये पूरा बिजनेस आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो इसमें देख सकते हैं दोस्तों, मैंने एक digital product मैंने बेचने की कोशिश करी एंड यहां पे मैं आपको बता दूं, मैंने सिर्फ इस पे एक या दो घंटे मैंने यहां पे एड रन किए होंगे और इस पे मेरे को दो चार क्लिक्स आए थे बस। बट अगर आप देखोगे तो देखिए यहां पे एक हमारा जो है पेमेंट हमें रिसीव हुआ है एटी नाइन रुपीज का और ये digital product मैंने 99 रुपीस में लिस्ट किया था। यहां पे आप देख सकते हैं आ, ये digital product है 35 मोस्ट पावरफुल कैंडलस्टिक पैटर्न्स, ठीक है। और ये अभी लाइव चल रहा है बट मैंने इसको एड को जो है मैंने बंद कर दिया है और जैसे मैंने एड को बंद किया ये वाला प्रोडक्ट अब बिकना स्टार्ट नहीं हो रहा, बंद हो गया है। इसके अलावा मैंने एक और यहाँ पे ऐड करा था और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है। टेलीग्राम चैनल पे अगर आप देखोगे तो इस पे अभी हमारे पास 28 मेंबर्स आ चुके हैं और यहाँ पे 2 सब्सक्रिप्शन भी एक्टिव हो चुके हैं, जो हमारा टोटल रेवेन्यू बना है एक सौ अठहत्तर रुपए का। मतलब ये बिजनेस प्रॉपरली वर्क कर रहा है, ठीक है। अब आप कैसे इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं उसके तरफ चलते हैं थोड़ा सा, तो नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। देखो सबसे पहला स्टेप होता है हमारा कि आप जो digital product business को स्टार्ट कर रहे हैं, एक्चुअल में digital product business होता क्या है पहले आप ये समझ लो, बिकॉज अगर आप एक बिगनर है और आपको नहीं पता कि ये होता क्या है तो मैं आपको बता दूं कि digital product होता क्या है। देखिए digital product अगर आप मेरी लैंग्वेज में समझेंगे नॉर्मली तो आप एक ऐसा प्रोडक्ट बोल सकते हैं जो एक डिजिटल फाइल, फाइल के अंदर होता है। जैसे मान लो ये आप फोन देख रहे हो ना, ये फोन क्या है, एक फिजिकल प्रोडक्ट है जिसको मैं अपने हाथ से टच कर पा रहा हूं। ये वॉच आप देख रहे हो, ये वॉच भी एक फिजिकल प्रोडक्ट है। इसी प्रकार से कोई आप एक ऐसा प्रोडक्ट देखते हो जिसको आप टच कर सकते हो, महसूस कर सकते हो, उसको यूज कर सकते हो यूजिंग ऑफ योर फिंगर्स, तो वो होता है एक फिजिकल प्रोडक्ट। लेकिन एक digital product ऐसा प्रोडक्ट होता है जिसको आप टच नहीं कर सकते, उसको आप महसूस नहीं कर सकते, वो एक digital product की लिस्ट में काउंट होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने वेबसाइट्स को देखा होगा, आपने एप्लीकेशंस को देखा होगा, आपने सॉफ्टवेयर्स को देखा होगा, वो सभी क्या होते हैं, वो सभी होते हैं digital product. तो इस प्रकार का अगर आपके पास भी कोई प्रोडक्ट है जो आपने बनाया है तो उस प्रोडक्ट को आप एक digital product की लिस्ट में काउंट कर सकते हो। तो I think आपको समझ में आ गया होगा कि digital product होता क्या है। एक ऐसा प्रोडक्ट जो डिजिटल फाइल में होता है उसको आप टच नहीं कर सकते, महसूस नहीं कर सकते, बट आप उसको यूज कर सकते हो, ठीक है, डिजिटल फाइल्स के रूप में, ठीक है। तो first step I think clear हो चुका होगा। नेक्स्ट स्टेप है हमारा best digital product to sell online. कौन से ऐसे digital product है जिनको आप ऑनलाइन बेच सकते हैं। अब देखिए, इसके मैं दो तरीके आपको बताऊंगा जो दोनों ही तरीके पावरफुल हैं और आपको जरूर हेल्प करेंगे जब आप ये बिजनेस स्टार्ट करेंगे। पहला तो ये तरीका होता है कि आप क्या करोगे, Google पे जाओगे एंड यहां पे आप टाइप करोगे बेस्ट digital product, ठीक है, टू सेल ऑनलाइन, ठीक है, और सिंपली आप सर्च बटन पे क्लिक करोगे। अब यहां पे आप देख सकते हैं दोस्तों, आपके सामने कई सारे प्रकार के digital product आएंगे जिनको आप बेच सकते हैं यहां पे। जैसे मान लो ई बुक्स आती हैं, यहां पे डिजिटल मेंबरशिप आ रही है, यहां पे ऑनलाइन कोर्सेस आ रहे हैं, इसके अलावा फोटोग्राफ्स आ रहे हैं, टेम्पलेट्स आ रहे हैं, डिजिटल आर्ट्स आ रही है, इसके अलावा सर्विसेज है, म्यूजिक है। इसके अलावा यहां पे देखिए पंद्रह और प्रकार के digital product है, जिसमें मैंने आपको बोला था कि सॉफ्टवेयर भी एक digital product की लिस्ट में काउंट होता है, वीडियोस भी होता है, पॉडकास्ट हो गया, ग्राफिक्स हो गया, इसके अलावा भी आप यहां पे और कई प्रकार के digital product को देख सकते हैं। तो यहां पे आपके पास एक तरीका तो है, अगर आप digital product business को स्टार्ट करना चाहते हो तो आप यहां पे Google पे ही रिसर्च कर सकते हो कि कौन से ऐसे digital product है, बेस्ट digital product जिनको आप बेच सकते हो ऑनलाइन, और इनमें से अगर आपके पास कोई एक digital product है तो आप उसको बेच के रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। पहला तरीका I think आपको समझ में आ गया कि कैसे आपको चूज करना है digital product. अब हम चलते हैं नेक्स्ट तरीके पे। दूसरा एक और तरीका है एंड ये आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प करेगा रेवेन्यू जनरेट करने में, पैसा बनाने में, ठीक है। देखिए, एक ऐसा digital product आप खुद बनाओ जिसके अंदर आपको नॉलेज है या एक्सपीरियंस है या फिर आप उसमें प्रॉपरली काफी टाइम से वर्क कर रहे हैं। मैं आपको एक लाइव एग्जांपल दिखा देता हूं, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो बहुत ज्यादा महाज्ञानी होते हैं। यहां पे आप दोस्तों देख सकते हैं ये मेरा क्लास प्लस का डैशबोर्ड है। मैं आपको ये प्रूफ इसीलिए दे रहा हूं क्योंकि जो ज्ञानी लोग होते हैं ना वो बहुत ज्यादा कमेंट करते हैं, फेक है, फ्रॉड है, ये वो पता नहीं क्या क्या। तो ये मेरा क्लास प्लस का डैशबोर्ड है। यहां पे आप देख सकते हैं एनालिटिक्स के ऊपर मैं क्लिक कर रहा हूं एंड एनालिटिक्स में अगर आप देखोगे तो लास्ट थर्टी डेज का मैं आपको एनालिटिक्स दिखा रहा हूं। इसके अंदर मेरे पास इक्कीस ट्रांजेक्शन हुए हैं और टोटल अभी हमारा रेवेन्यू बना है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, ठीक है, ऑलमोस्ट twenty five thousand six hundred ninety one rupees का। और यहां पे मैं आपको बता दूं, मैं अपने कोर्सेस को बेच रहा हूं और ये जो कोर्सेस है ना ये भी एक digital product की लिस्ट में काउंट होते हैं। ये देखिए, ये मेरे सारे कोर्सेस हैं और ये क्या है, एक digital product है जो आप यहां पे देख सकते हो। अगर मैं आपको यहां पे बताऊं तो ये देखिए, ऑनलाइन कोर्सेस भी एक digital product की लिस्ट में काउंट होते हैं।
तो अगर आपके पास कोई ऐसा नॉलेज है, एक ऐसा एक्सपीरियंस है जिसको आप digital product में कन्वर्ट कर लेते हैं और उसको आप ऑनलाइन बेचते हैं, तो आपको 100% सफलता मिलती है इस बिजनेस के अंदर। बट अगर आपके पास खुद का कोई नॉलेज नहीं है, खुद का कोई digital product नहीं है, तो फिर आप यहां पे इस्तेमाल कर सकते हो। आप Google से कुछ ऐसे प्रोडक्ट आइडियाज ले लो जिनको आप बना सकते हो किसी और सोर्स की मदद से, और फिर आप उनको बेच सकते हो और रेवेन्यू यानी कि पैसा कमा सकते हो। ठीक है, तो I think आपको दूसरा स्टेप क्लियर हो चुका होगा कि बेस्ट, अ, digital products को आप कैसे चूज करेंगे। दो तरीके मैंने आपको बताए हैं, I think दोनों आपके लिए हेल्पफुल होंगे। अब चलते हैं हमारे तीसरे स्टेप की तरफ, और तीसरा स्टेप है दोस्तों how to sell digital product. ये देखिए प्रैक्टिकल होने वाला है, थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस होगा, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, because ये आपने मिस कर दिया तो फिर आप इस बिजनेस को स्टार्ट नहीं कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों यहां पे तीसरा स्टेप है, होता है कि आप इसको सेल कैसे कर सकते हैं। अब सेल करने के भी मैं आपको बताऊं कुछ प्लेटफॉर्म्स होते हैं और उन प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से आप digital product को बेच सकते हैं। देखिए कुछ प्लेटफॉर्म्स मैं आपको बताऊंगा जो I think आप जानते होंगे या नहीं जानते होंगे। सबसे पहला है, आप यहां पे जो भी digital product बेच रहे हैं वो आप खुद की वेबसाइट बना के बेच सकते हो। मैं आपको दिखा देता हूं, यहां पे देखिए मैं जा रहा हूं Google पे एंड यहां पे वॉक्स मीडिया सॉल्यूशंस मैं टाइप करूंगा और मैं यहां पे सर्च बटन पे क्लिक करूंगा। ये मेरी खुद की कंपनी वेबसाइट है, ऑफिशियल कंपनी वेबसाइट है, Voxmediasolutions.com। एंड यहां पे मैं क्या कर रहा हूं दोस्तों, यहां पे मेरे जो प्रोडक्ट है, मेरे जो digital product है जिसमें मेरे कोर्सेस हैं या फिर एप्लीकेशंस हैं, वेबसाइट है, वो मैं क्या कर रहा हूं, मेरी वेबसाइट के थ्रू बेच रहा हूं। ठीक है, तो पहला ऑप्शन होता है आपके पास खुद के प्रोडक्ट बेचने का, आप अपना खुद का एप्लीकेशन या फिर वेबसाइट को लॉन्च कर सकते हो। दूसरा तरीका होता है दोस्तों, आप यहां पे क्या कर सकते हो, किसी थर्ड पार्टी जो एप्लीकेशन या फिर प्लेटफॉर्म्स होता है उससे बेच सकते हो, जिसमें एक होता है कि आप इस्तेमाल कर सकते हो शॉपिफाई का। ये देखिए मेरी वेबसाइट लोड हो गई है एंड यहां पे मेरे ऑल कोर्सेस आपको दिख रहे होंगे। तो यहां पे आप अगर अदर थर्ड पार्टी यूज करना चाहते हो देन आप digital product बेच सकते हो यूजिंग शॉपिफाई। एंड अगला ऑप्शन आता है आपके पास कॉस्मोफीड। कॉस्मोफीड भी एक अच्छा ऑप्शन है जहां से आप digital product को बेच सकते हो। एंड यहां पे आप देख सकते हैं इसकी मदद से ही मैं अभी अपने digital product को बेच रहा हूं। ठीक है, तो अभी हम यहां पे digital product को कैसे बेच सकते हैं वो हम यहां पे सीखेंगे और साथ में हम यहां पे एक digital product को बेचेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा digital product बेच रहा हूं मैं और कैसे उसको बेच रहा हूं। ठीक है, तो देखिए दोस्तों अब आपको क्या करना है, मैं यहां पे जो मेरा प्राइवेट विंडो है उसको क्लोज कर देता हूं एंड वापस से अब हम पूरा जो प्रोसेस है वो प्रैक्टिकल सीख लेते हैं। तो देखिए यहां पे मैं जा रहा हूं वापस से Google सर्च कर रहा हूं और Google सर्च करने के बाद देखिए हम पूरा का पूरा प्रोसेस Google पे करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों अगर आपको digital product business को स्टार्ट करना है तो जो दो स्टेप मैंने आपको बताए थे वो I think आपको समझ में आ गया होगा।
अब हम चलते हैं दोस्तों, आप इसको बेच कैसे सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, बेचने के लिए हमें यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म की जरूरत पड़ती है और हम यहाँ पे एक ऐसा प्लेटफॉर्म ले रहे हैं जहाँ पे हम जल्दी से इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। ये प्लेटफॉर्म है दोस्तों कॉस्मो फीड, और सिंपली मैं यहाँ पे इसको सर्च बटन पे क्लिक कर रहा हूं। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए कॉस्मोफीड डॉट कॉम आपके सामने आ चुका है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहां पे देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने जो प्लेटफॉर्म है वो ओपन हो चुका है। अब यहां पे इस प्लेटफॉर्म के बारे में मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, तो मैं इस प्लेटफॉर्म को आपको एक्सप्लेन नहीं करूंगा, बट ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप किसी भी digital product को आसानी से बेच सकते हो। तो यहां पे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, देखिए साइन अप फॉर फ्री, तो सिंपली मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, आपके पास एक ऑप्शन तो आता है कि आप यहां पे अपना नंबर यूज करो और उससे अपना अकाउंट क्रिएट कर लो। दूसरा आता है दोस्तों यहां पे कंटिन्यू विथ Google. तो अगर आप एक नए पर्सन है तो आप इन दोनों जो भी प्रोसेस है उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे Google का इस्तेमाल करूंगा और मैं यहाँ पे एक अपना जो अकाउंट है उसकी मदद से लॉग इन करूंगा। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मैंने एक अपना जीमेल आईडी डाला है और जीमेल आईडी की मदद से मैंने अपना कॉस्मो फीड का जो अकाउंट है वो यहाँ पे बना लिया है, या फिर मैंने कॉस्मो फीड के अंदर लॉग इन कर लिया है। मैं यहाँ पे कंटिन्यू विद Google करता हूं एंड यहाँ पे एक सेकंड का टाइम लगेगा। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं अभी हमारा जो कॉस्मोफीड का अकाउंट है वो बन गया है। अब यहाँ पे देखिए थ्री स्टेप्स आ रहे हैं आपके पास, तो वो स्टेप्स कंप्लीट करने हैं। छोटी सी इंफॉर्मेशन आपसे पूछेगा। तो फर्स्ट स्टेप आप नेम पूछ रहा है तो हम यहाँ पे नेम डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे कुछ सरनेम डाल देंगे एंड I am ए, तो आपके पास जो भी है, आप सोशल मीडिया क्रिएटर हैं, स्टूडेंट है, प्रोफेशनल है, जो भी आप हैं, तो यहाँ पे सोशल मीडिया क्रिएटर मैंने डाल दिया। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे एंड यहाँ पे सोशल मीडिया क्रिएटर में आप जो भी है वो आप चूज कर सकते हैं एंड फाइनली आपको नीचे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, यहां पे देख सकते हैं आपका यूजर नेम चूज करने के लिए बोल रहा है, तो आपका जो भी यूजर नेम है वो आप चूज कर लीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं ये वाला चूज कर लेता हूं एंड यहां पे फिनिश सेटअप के ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूं। अब यहां पे आ रहा है कनेक्ट योर सोशल अकाउंट्स, जो भी आपके अकाउंट्स हैं उनको आप कर, कनेक्ट कर सकते हो यहाँ पे, या फिर आपको इनको स्किप करना चाहते हो तो अभी स्किप भी कर सकते हो। जैसे दोस्तों आप इनको स्किप करेंगे, यहां पे अभी आप दोस्तों देख सकते हैं आपका जो अकाउंट है, ठीक है, वो अकाउंट यहां पे बनके रेडी हो चुका है कॉस्मोफीड का। और यहां पे देख सकते हैं आपका पूरा का पूरा अकाउंट आपको दिख रहा है। तो इस तरीके से अगर आपको digital product business को स्टार्ट करना है, उसको सेल करने के उस, उससे पैसे कमाने हैं, तो आपको एक प्लेटफॉर्म चूज करना पड़ता है। आप देखिए वेबसाइट की मदद से भी आप बेच तो सकते हो, लेकिन वो थोड़ा लेंथी प्रोसेस होता है। उसमें आपको एक वेबसाइट बनानी पड़ेगी, उसके लिए आपको डोमेन, होस्टिंग, आपको थीम्स, बहुत सारी चीजें लेनी पड़ती है, उसको बनाने में चार पांच दिन लग जाते हैं और फिर हो सकता है कि आप उसमें असफल भी हो जाओ। इसके अलावा अगर आप शॉपिफाई से बेचेंगे तो उसमें काफी पैसा आपको इन्वेस्ट करना पड़ता है क्योंकि उसके प्लान कॉस्टली होते हैं, तो वो भी आपको बहुत ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट वाला बिजनेस है। बट इसमें अभी तक आपका कोई भी पैसा नहीं लगा है, मतलब ऑलमोस्ट आप जीरो इन्वेस्टमेंट के साथ ये बिजनेस अभी स्टार्ट कर रहे हैं। लेकिन थोड़ा सा आपको स्पेंड करना पड़ सकता है, approx five to one thousand rupees यहाँ पे स्पेंड करना पड़ता है, बिकॉज जब आप सेल लेके आएंगे तो आपको वहां पे सेल आने के लिए थोड़ा एडवर्टीजमेंट में पैसा स्पेंड करना पड़-, पड़ेगा। लेकिन जो आप स्पेंड करेंगे वो पैसा कहीं ना कहीं आप यहां से निकाल लोगे, फिर उसको आपको रीस्पेंड करना है, ठीक है। तो ये बिजनेस इस तरीके से आप चला सकते हो। बट आई थिंक यहां तक आपको जो पूरा प्रोसेस है वो समझ में आ गया होगा कि आप किस प्रकार से एक प्लेटफॉर्म चूज करोगे कॉस्मोफीड एंड यहां पे अपना अकाउंट कैसे बनाओगे। अब दोस्तों अगर आप कॉस्मोफीड के डैशबोर्ड के बारे में नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, जैसे ये आपकी नॉर्मल प्रोफाइल है एंड यहाँ पे दोस्तों आपका अपीयरेंस दिख रहा है, जिन अपीयरेंस को देख सकते हैं जिसमें आप अपनी थीम को या फिर अपने, आ, जो प्रोफाइल है उसको डिजाइन कर सकते हो, या आपकी एनालिटिक्स हैं, जो भी आपके पास विजिट्स आए, क्लिक्स आए, सीटीआर वगैरह जो भी है वो आपको दिख रहे होंगे। यहाँ पे आपकी जो सेटिंग्स है वो दिख रही होंगी। बट इनमें से अभी आपको कुछ भी चेंजेस नहीं करना है, किसी सेटिंग्स पे कहीं पे भी आपको कोई ध्यान नहीं देना है। हमारा जो मेन काम होगा ना वो यहाँ पे नीचे होगा, ठीक है, और उसकी तरफ हम चलते हैं यहाँ पे थोड़ा सा धीरे धीरे करके, ठीक है। तो ये देखिए पूरा का पूरा आपका डैशबोर्ड यहां पे खुल रहा है। अब हम दोस्तों यहां पे अगले स्टेप की तरफ बढ़ते हैं, बिकॉज हमने, अ, पहला स्टेप कंप्लीट किया था what is digital product, and second step था हमारा best digital product to sell online, and third step है how to sell online. Third step के अंदर हमारा फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो चुका है, प्लेटफॉर्म हमने चूज कर लिया। अब हम चलते हैं सेकंड स्टेप की तरफ, और सेकंड स्टेप रहेगा हम यहां पे चूज करेंगे एक प्रोडक्ट जिसको हम बेचेंगे और उससे हम पैसा कमाएंगे। तो देखिए दोस्तों, अगर आप digital product बेचना चाहते हो तो मैंने आपको बताया कि कौन-कौन से प्रकार के digital product होते हैं जिनको आप बेच सकते हो और उनसे पैसे कमा सकते हो। आपके पास ऑनलाइन कोर्सेस हैं, आपके पास ऑनलाइन ई बुक्स हैं, आपके पास सॉफ्टवेयर्स हैं, आपके पास वेबसाइट्स हैं, आपके पास एप्लीकेशंस हैं, मल्टीपल आपके पास प्रोडक्ट होते हैं जिनको आप बेच सकते हो। थीम्स, प्लगइन्स, बहुत सारी चीजें होती हैं जिनको आप बेच के रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो, ठीक है। अब मैं यहां पे दो प्रोडक्ट आपको रिकमेंड करूंगा जो अभी सबसे ज्यादा बिक रहे हैं। पहला तो हो गया दोस्तों स्टॉक ई बुक्स और दूसरा हो गया आपके लिए थीम्स, जिनको आप बेच सकते हो और आप उनसे पैसे भी कमा सकते हो। अब देखिए दोस्तों, पहला तो हो गया स्टॉक ई बुक्स और दूसरा हो गया दूसरा थीम। अब ये दोनों क्या होती हैं और कैसे आप इनको यूज कर सकते हो, कैसे आप इनको ले सकते हो, बना सकते हो, वो मैं आपको थोड़ी बहुत जानकारी दे देता हूं। देखिए दोस्तों, यहां पे आपको अगर स्टॉक ई बुक्स बेचनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक ऐसी ई बुक बनानी पड़ेगी या फिर एक ऐसी पीडीएफ आपको बनानी पड़ेगी जिसको आप बेच सकते हो। तो मैं देखिए ई बुक्स और पीडीएफ बनाने में थोड़ा टाइम जाता है, बट वो टाइम मैं यहाँ पे आपको एक अलग तरीके से बता देता हूं कि कैसे आप फटाफट उस चीज को कंप्लीट कर सकते हो। तो यहां पे हम क्या करेंगे, हम डालेंगे यहां पे जैसे 35 कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न्स, ठीक है। और सिंपली मैं यहां पे सर्च बटन पे क्लिक कर रहा हूं। अब यहां पे जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करेंगे, यहां पे देख सकते हैं आपके पास काफी सारी वेबसाइट्स आ रही हैं, बट यहां पे हमें थोड़ा सा टास्क और देना पड़ेगा, 35 कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न, ठीक है, पीडीएफ डाउनलोड, ठीक है, फ्री, और सिंपली मैं सर्च बटन पे क्लिक कर रहा हूं। अब यहां पे आप दोस्तों देख सकते हैं आपके पास कुछ ऐसी वेबसाइट्स आएंगी जहां से आप क्या कर सकते हो, एक ई बुक या एक पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो और आप उसको चाहे तो रीसेल भी कर सकते हो। तो लाइक हम यहां पे देख लेते हैं, अगर यहां पे हमें मिल जाती है तो ठीक है, इस वाली वेबसाइट पे देख लेते हैं, click here to download PDF. इस तरीके से देखिए आपके सामने एक पीडीएफ आ रही है, तो आप चाहो तो इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूं। तो ये क्या हो गया, एक आपके पास एक ई बुक या फिर आपके पास एक पीडीएफ आ गई जिसको आप एक digital product के रूप में बेच सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बट दोस्तों ये थोड़ा गलत तरीका है और मैं आपको इसीलिए बता रहा हूं क्योंकि आपका टाइम सेव हो जाए, आप एक प्रोसेस सीख लें, एक तरीका सीख लें। बट अगर आप आ, इस तरीके का कुछ बना के बेचना चाहते हो तो उसका एक पूरा प्रोसेस होता है, और प्रोसेस होता है कि आप क्या करोगे, आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जाओगे और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जाके आपको खुद की अपनी एक पीडीएफ बनानी पड़ेगी कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न्स की। अगर आप मुझे कमेंट करोगे तो मैं आपके लिए बता दूंगा, एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप एक digital product को कैसे बना सकते हो, how to make a digital product, ठीक है। कमेंट करना how to make digital product, full tutorial बनाओ तो उसके ऊपर मैं बना दूंगा। बट अभी मैं आपके लिए टाइम सेव कर रहा हूं बिकॉज अगर मैं इस प्रोसेस पे चला जाऊंगा तो इस प्रोसेस में 20-25 मिनट लग जाएंगे, थोड़ा रिसर्च भी करना पड़ता है और फिर हम वो करेंगे तो हमें बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। बट मैं अभी आपका टाइम सेव कर रहा हूं, ठीक है। तो एक तो ये हो गया आपके पास कि आप कहीं से एक कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न्स वाली फाइल को, पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो एंड उसको आप चाहो तो यहां पे बेच सकते हो। एक और दूसरा तरीका होता है दोस्तों, आप यहां पे कुछ थीम्स या प्लगइन को भी बेच सकते हो। एंड थीम्स और प्लगइन्स कैसे डाउनलोड करोगे, आपको देखिए या तो जाना पड़ेगा, जैसे मान लो जीपीएल थीम्स, और सिंपली हम यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक करेंगे और जो भी आपको थीम्स पसंद आती है वो थीम्स दोस्तों आप क्या करोगे, अगर थीम फॉरेस्ट से परचेज करोगे तो वो काफी कॉस्टली आता है, बट आपको एक ऐसी थीम डाउनलोड करनी है और ये थीम आपको जीपीएल से लेनी है। ये देखिए आपके पास यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आते हैं, जैसे अवाड़ा, ये वाली थीम है, ये क्या है, एक digital product है।
अवाड़ा जो थीम है वो काफी ज्यादा बिकती है Google पे और इसका सर्च वॉल्यूम भी काफी ज्यादा है। और ये जो थीम है वो आपको देखिए 289 रुपीस में मिल रही है और इस थीम को आप रीसेल कर सकते हो, आप एक digital product बना के, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और आपने जिस पीडीएफ को डाउनलोड किया 35 वाली को, उसको भी बेच सकते हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो मैंने दो तरीके बता दिए आपको। अब आप थीम बनाने की कोशिश मत करना, because theme बनाने के लिए आपको कोड आना चाहिए और वो आपके बस की बात नहीं है, ना मेरे बस की बात है। बट मैंने आपको एक तरीका बता दिया है कि आप जो अवाड़ा थीम है, जो भी अगर आप थीम वाला जो digital product बेचना चाहते हो तो अवाड़ा जो थीम है या फिर और भी प्रकार की जो थीम है वो जीपीएल थीम्स आप डाउनलोड कर लेना। जीपीएल थीम्स का मतलब होता है जनरल पब्लिक लाइसेंस थीम, जिनको आप डाउनलोड कर सकते हो और इन थीम्स को आप चाहें तो फिर digital products के रूप में वापस बेच सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बट अभी हम क्या करेंगे, यहां पे जो कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न्स है उन्हीं को बेचेंगे, because अभी इनकी बहुत ज्यादा तड़ाक भड़ाक चल रही है और अभी स्टॉक मार्केट में भी काफी ज्यादा लोग सीखना चाह रहे हैं, काफी लोग घुस रहे हैं, यूट्यूब पे भी यूट्यूबर्स काफी ग्रो कर रहे हैं स्टॉक मार्केट वाले। तो अभी हम इसी पीडीएफ को बेचेंगे, ठीक है। तो हमने डाउनलोड करी एक कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न जो हमारे लिए हो गया एक digital product और एक पीडीएफ जिसको हम बेचेंगे। तो I think ये डाउट भी आपका क्लियर हो गया कि कैसे आपको प्रोडक्ट चूज करना है। अगर आपके पास खुद का नहीं है तो आपको थर्ड पार्टी से कैसे लेना है, मतलब कैसे डाउनलोड करना है। अगर आप खुद बनाना चाहते हो तो आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का इस्तेमाल करो एंड खुद रिसर्च करो कि कौन-कौन सी कैंडलस्टिक पैटर्न्स है एंड फिर आप उस पीडीएफ को बनाओ और उसको आप बेच सकते हो, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बट वो थोड़ा लेंथी प्रोसेस है, आप सीखना चाहते हो कॉमेंट करना, मैं आपके लिए बना दूंगा, ठीक है। अब हमने दोस्तों यहां पे अगला जो स्टेप था हमारा वो चूज जो था कि आप digital product को कैसे चूज करोगे, तो हमने यहां पे एक digital product भी चूज कर लिया। अब हम जाएंगे इसको बेचेंगे, तो बेचने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, नेक्स्ट स्टेप हमारा है how to sell. तो यहां पे देखिए दोस्तों आपको प्रोडक्ट्स पे जाना है वापस से और यहां पे देखिए आपको क्या करना है, एक पेमेंट पेज वाला जो ऑप्शन दिया गया है उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, यहां पे देखिए आपके पास ऑप्शन आ चुका है क्रिएट पेमेंट पेज, और यहां पे देखिए ऑप्शन आ रहा है आपके पास what do you want to sell. तो यहां पे आ रहा है digital product, जिसमें आप देखिए sell images, videos, music, documents and more, and यहां पे आ रहा है मल्टीपल प्रोडक्ट्स। तो हम यहां पे digital product को चूज करेंगे एंड यहां पे सिंपली कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। अब यहां, यहां पे आ रहा है दोस्तों आप जो digital product बेचना चाहते हो उसको अपलोड करो। तो यहां पे देखिए मैंने क्लिक किया और जैसे डाउनलोड बटन पे क्लिक करूंगा, यहां पे देखिए मेरी कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न आ चुकी है। तो मैं इसको यहां सिंपली यहां पे ओपन कर देता हूं। अब जैसे दोस्तों आप इसको ओपन करेंगे, ये देखिए हमारा पीडीएफ जो है यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है या अपलोड हो चुका है।
अब आपके पास आ रहा है कि आप अपनी जो प्राइस है उसको सेट करो। तो प्राइस में देखिए एक तो होता है आपकी फिक्स प्राइस और एक होता है आपके पास कस्टमर डिसाइड कर सकता है कि वो कितना पे करेंगे। तो हम यहाँ पे फिक्स प्राइस चूज करेंगे। अब दोस्तों मैं हमेशा आपको बोलूंगा कि इस प्रकार के जो digital product होते हैं ना, जिसमें आप कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न बेच रहे हो या फिर और कोई ई बुक या कोई पीडीएफ बेच रहे हो जिसमें लोगों को नॉलेज या फिर थोड़ा बहुत उनको ज्ञान मिलता है, ठीक है, तो आप वहां पे क्या करो, एक ऐसी प्राइस रखो जिसको कोई भी पे करने के लिए रेडी हो जाता है। जैसे आप यहाँ पे 35 कैंडलस्टिक चार्ट, चार्ट पैटर्न्स बेच रहे हो, तो आप Amazon पे जाके रिसर्च कर सकते हो कि इस प्रकार के जो ई बुक्स हैं या फिर जो बुक्स हैं वो कितने रुपए में बिक रही है। एंड I think मुझे लगता है दोस्तों कि आप इसके लिए वन फोर्टी नाइन रुपीज चार्ज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। वन फोर्टी नाइन रुपीज कोई भी स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट या कोई भी स्टॉक मार्केट वाला जो सीख रहा है स्टॉक मार्केट, वो स्टॉक मार्केट से रेवेन्यू जनरेट करना चाहता है, they can, they can pay one forty nine rupees, आराम से वो पे कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। एंड आप डिस्काउंट देना चाहते हो then you can offer discount codes जो आप अपनी मर्जी से दे सकते हो, बट मैं यहाँ पे वन फोर्टी नाइन रुपीज इसीलिए दे रहा हूँ because हमारा कुछ टैक्स कटेगा, कुछ कॉस्मो फीड लेगा और फिर हमारे पास सौ रुपये या निन्यानवे रुपए के समथिंग बचेंगे। तो अगर मान लो हमने एक महीने के अंदर सौ भी बेची तो फिर हमारा रेवेन्यू टेन थाउजेंड के समथिंग हो जाता है, या फिर हमने एक हज़ार बेची तो आप मल्टीप्लाई कर लेना कि कितना आपका पैसा यहाँ पे बनेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आ रहा है दोस्तों लिमिटेड क्वांटिटीज, अगला आ रहा है limited total numbers of purchase, set a maximum limit on the total stock available. तो यहाँ पे हम चूज नहीं करेंगे because हमारा digital product है तो उसकी तो कोई लिमिट ही नहीं होती, जितने चाहे उतना हम बेच सकते हैं। सेट प्रोडक्ट पॉलिसीज, तो यहाँ पे आप इनेबल करना है इसको, एंड यहाँ पे आप जो है एंट्री और रिफंड पॉलिसीज, तो नो रिफंड पॉलिसी, ठीक है, इस तरीके से आप कुछ डालना, या फिर आप चैट जीपीटी का इस्तेमाल करके कुछ रिफंड पॉलिसीज को बना सकते हो, ठीक है। एंड उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना। जैसे दोस्तों आप सेव एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपके पास दूसरा स्टेप आ चुका है एंड यहाँ पे आ रहा है पेज टाइटल आ रहा है आपके पास। तो पेज टाइटल में आप क्या दोगे, यहाँ पे हमारे पास है 35 कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न पीडीएफ, ठीक है, पीडीएफ, और सिंपली मैं यहाँ पे जाऊंगा और इसको पेस्ट करूंगा, ठीक है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, best for stock market beginners, ठीक है, इस तरीके से आप कुछ लिख सकते हो, तो ये थोड़ा अट्रैक्टिव हो जाएगा, ठीक है। एंड उसके बाद दोस्तों कैटेगरी हो गया आपका फाइनेंस, because आप स्टॉक मार्केट में बेच रहे हैं। एंड यहाँ पे दोस्तों आपके पास एक इमेज ऑप्शन आ रहा है, एक वीडियो ऑप्शन आ रहा है जो आपका यहाँ पे दिखेगा कस्टमर्स को। तो हम क्या करेंगे, 35 कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न, इसके लिए एक इमेज सर्च करेंगे यहाँ पे एंड एक कोई हम यहाँ पे अच्छी सी इमेज लगा देंगे। तो देख, जैसे मान लो यहाँ पे इस, इस इमेज को हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। आप कोई अच्छी सी इमेज अपनी तरफ से बनाना, मैं यहाँ पे आपको सारी चीजें कॉपी पेस्ट करके दिखा रहा हूँ बिकॉज टाइम बचा रहा हूँ मैं और बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, बट प्रोसेस सीखना इंपॉर्टेंट है, आई थिंक वो सीख रहे होंगे आप। अब ये इमेज आ गई है तो आप इमेज बनाने, बना लेना अपनी 1280 720 के अंदर एक थ-, जो यूट्यूब थंबनेल होता है उसी का साइज यहाँ पे बनेगा। अब आ रहा है दोस्तों यहाँ पे आपके पास भैया डिस्क्रिप्शन कि जो आप यहाँ पे, अ, 35, अ, कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न बेच रहे हैं, अ, इसके बारे में आप थोड़ी सी जानकारी दो। तो हमारे पास जो जानकारी है वो हमारे पास तो नहीं है, बट चैट जीपीटी के पास है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे चैट जीपीटी एंड सिंपली हम सर्च बटन पे क्लिक करेंगे 35 कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न पीडीएफ, ठीक है, और हम यहाँ पे एंटर बटन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों चैट जीपीटी हमारे लिए पूरा एक डिस्क्रिप्शन लिखेगा और ये काफ़ी अच्छा डिस्क्रिप्शन होगा। तो हम इसको सिंपली कॉपी कर सकते हैं, no problem, because chat GPT लिख रहा है तो बहुत अट्रैक्टिव डिस्क्रिप्शन होते हैं, आपको पता ही होगा। Unlock the secrets of success, काफ़ी अच्छा और अट्रैक्टिव लिखेगा ये। तो हम यहाँ पे वापस से जाएंगे और यहाँ पे हमारा कॉस्ट प्रॉफिट है उसके डिस्क्रिप्शन में हम इसको पेस्ट कर देंगे। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो साइड में जो हमारा एक पेज है वो पूरा रेडी भी हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत अच्छा सा रेडी हो रहा है। अब यहाँ पे हम थोड़ा नीचे जाएंगे और यहाँ पे आ रहा है दोस्तों बटन टेक्स्ट, तो यहाँ पे मेक पेमेंट आ रहा है। जैसे कोई बटन पे क्लिक करेगा वो ऑटोमेटिकली पेमेंट्स के ऊपर चला जाएगा। अब यहाँ पे आपके पास आ रहा है सेक्शन जिसमें एफएक्यू आ रहा है और टेस्टिमोनियल्स आ रहे हैं। तो हम यहाँ पे एफएक्यू डालेंगे और यहाँ पे हम डालेंगे कुछ एफएक्यू डालेंगे। तो एफएक्यू में हम जाएंगे यहाँ पे एंड 35 कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न्स, ठीक है, और सॉरी एक बार हम रिफ्रेश करेंगे, ऑल पे जाएंगे एंड यहाँ पे पीडीएफ एफएक्यू, अगर हम देख लेते हैं नीचे how do you candlestick chart patterns work, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास कुछ एफएक्यू आ रहे हैं और हम इन एफएक्यू को हम डालेंगे यहाँ पे। जैसे फर्स्ट वाला डाल दिया हमने एंड इसका जो आंसर है वो भी यहाँ पे आपको दिया गया है, तो सिंपली आप इसको पेस्ट कर दीजिए। तो ये एफएक्यू है। एफएक्यू का मतलब है कि जब भी कोई कस्टमर आपके पेज पे आएगा उसको कुछ अगर डाउट्स होंगे तो वो डाउट्स यहाँ पे क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे एक और एफएक्यू कॉपी कर रहा हूँ एंड यहाँ पे एक और एफएक्यू डाल रहा हूँ, ठीक है, और इसका आंसर भी यहाँ पे आपको मिल रहा होगा, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, ऐड क्वेश्चन। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों आपको पूरा प्रीव्यू दिख रहा है, काफी अच्छा। मोबाइल फोन में इस तरीके से दिखेगा एंड डेस्कटॉप या लैपटॉप पीसी में इस तरीके से आपका जो पेज है या वेबसाइट है जहां पे आप अपना digital product बेच रहे हैं वो आपको दिखेगा। नेक्स्ट आता है आपके पास दोस्तों यहाँ पे सोशल लिंक्स, अगर आपके पास हैं तो यूज कर लेना। यहाँ पे टेस्टिमोनियल्स आता है आपके पास, तो जो भी टेस्टिमोनियल्स है वो कुछ एक दो टेस्टिमोनियल्स यूज कर लेना। जैसे मैं यहाँ पे यूज कर लेता हूँ राहुल, ठीक है, आ, तो बेस्ट मैं डाल देता हूँ, बेस्ट सॉरी Best 35 candlestick chart pattern PDF, ठीक है। इस तरीके से आप जो है कुछ टेस्टिमोनियल ऐड कर देना जिससे लोगों को ट्रस्ट हो जाएगा थोड़ा सा। एंड उसके बाद दोस्तों simply save and continue button पे आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सेव एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपके पास आ रहा है रजिस्ट्रेशन क्वेश्चन। तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन क्वेश्चन में ऐड क्वेश्चन करना और यहाँ पे ऐड क्वेश्चन में आपको करना है ईमेल आपको लेनी है और सिंपली ऐड करना है आपको व्हाट इज योर मेल, ठीक है, और क्वेश्चन मार्क, ठीक है। ऐड क्वेश्चन हो गया। उसके बाद यहाँ पे ऐड क्वेश्चन में फोन नंबर, आप चाहे तो फोन नंबर ले सकते हैं। ये रजिस्ट्रेशन है, what is your phone number, और this field is compulsory, add question कर देंगे। तो ये क्या होगा दोस्तों, जब भी कोई बंदा या कोई क्लाइंट या कस्टमर हमारा जो पीडीएफ है वो डाउनलोड करना चाहेगा तो उससे हमारा हमारा जो प्लेटफॉर्म है या फिर हमारा जो लैंडिंग पेज हम बना रहे हैं वो उनसे नंबर मांगेगा, ईमेल आईडी मांगेगा और जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको चाहिए वो हाँ वहाँ पे मांग लेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है चेकआउट सेटिंग्स। तो टर्म्स एंड कंडीशंस अगर आपके पास हैं तो आप यहाँ पे डाल सकते हो, आपके पास नहीं है तो आपके पास फिर वही इलाज है, आप यहाँ पे जाओगे एंड यहाँ पे 35 candlestick chart pattern PDF terms right terms and policy for online selling और सिंपली एंटर बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं आपके पास जो भी टर्म्स एंड पॉलिसीज हैं वो चैट जीपीटी आपके लिए लिखेगा और काफ़ी अच्छी टर्म्स एंड पॉलिसी लिखेगा आपके लिए। तो मैं आपका काफ़ी ज़्यादा टाइम बचा रहा हूँ और ये सेम प्रोसेस अगर आप इस्तेमाल करोगे तो 100% आपका काम भी हो जाएगा। बट अगर आपको कोई टर्म्स एंड पॉलिसी यहाँ पे पसंद नहीं आती तो प्लीज़ उसको ज़रूर चेंज कर दीजिएगा आप लोग। तो टर्म्स एंड पॉलिसी के अंदर मैं इसको पेस्ट यहाँ पे कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए मैंने इसको पेस्ट कर दिया। उसके बाद दोस्तों थैंक यू नोट, तो थैंक्स फॉर बाइंग, ठीक है, thanks for buying PDF, ठीक है। उसके बाद दोस्तों redirect URL, the URL you want to buy to visit after completing payment. तो अभी हमारे पास यहाँ पे कोई रीडायरेक्टिंग यूआरएल नहीं है तो इसको हम छोड़ देते हैं, कस्टमर फीड ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट कर देगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आ रहा है बूस्ट सेल, जिसमें आपको कोई ऑफर देना है, कोई डिस्काउंट कूपन देना है तो आप यहाँ पे दे सकते हो। एंड इसके अलावा एडवांस जो ऑप्शन है उसके अंदर आपको क्या करनी है, आपको एक अपनी ईमेल आईडी डालनी पड़ेगी जिसमें आप सेल्स एंड सपोर्ट की जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है वो आप दे सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ at the rate Gmail dot com and जो हमारी टीम का नंबर है वो डाल देता हूँ, जैसे seven zero one four double two double six seven three, ठीक है।
एंड यहाँ पे इनेबल जीएसटी अगर आपको करना है तो कर सकते हो, otherwise save and continue button पे क्लिक करना है आपको। जैसे सेव एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है, जो पेज ऑनर है उसकी डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड फाइनली दोस्तों आप यहाँ पे जो टेम्पलेट्स है उसका कलर चूज कर सकते हो कि आपको डार्क में रखना है या लाइट में रखना है। इसके अलावा और भी कोई कलर चेंजेस करने हैं तो देखिए यहाँ पे आपके पास काफ़ी सारे कलर ऑप्शंस आते हैं, आप अपने अनुसार चेंज कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। इसके अलावा I had read and agrees terms and policies और यहाँ पे पब्लिश चेंजेस के ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं one last step to start earning, और यहाँ पे आपका जो केवाईसी है वो आपको पब्लिक करना पड़ेगा, कंप्लीट करना पड़ेगा। और केवाईसी अगर आप कंप्लीट कर देते हो तो आपका ये वाला जो, अ, जो, अ, प्रोडक्ट है वो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा, यानी कि लाइव हो जाएगा। तो स्टार्ट केवाईसी के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए केवाईसी करने के लिए आपको बेसिक डिटेल्स देनी पड़ेगी, आधार वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा, पैन कार्ड डिटेल्स देनी पड़ेगी एंड यहाँ पे आपको जो भी डिटेल्स हैं वो देनी पड़ेगी, तभी जाके आपका यहाँ पे केवाईसी वेरिफिकेशन कंप्लीट होता है। और ये केवाईसी वेरिफिकेशन क्यों कंप्लीट होता है, कई सारे लोगों के दिमाग में डाउट रहेगा, और वो इसीलिए होता है दोस्तों क्योंकि आप यहाँ पे ये जो digital product है वो आपने बना लिया। ये देखिए पेमेंट पेज के ऊपर हम जाते हैं तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो, आ, digital product है वो तो आपका बन चुका है, बट यहाँ पे पेंडिंग केवाईसी आ रही है और ये पेंडिंग केवाईसी जब तक आपको दिखाती रहेगी जब तक आप अपने डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड नहीं कर देते। और डॉक्यूमेंट्स इसीलिए आपको अपलोड करने पड़ेंगे क्योंकि जब भी आप कोई पेमेंट यहाँ पे कलेक्ट करोगे, ये देखिए एनालिटिक्स और ये देखिए आपके पास ट्रांजैक्शंस के ऑप्शन आते हैं, ठीक है, ये ट्रांजैक्शंस के ऑप्शन आते हैं। तो यहाँ पे जब भी कोई आप पेमेंट कलेक्ट करोगे तो वो पेमेंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होंगे और जब तक वो बैंक अकाउंट में आपका पैसा ट्रांसफर नहीं होगा जब तक आप यहां पे केवाईसी कंप्लीट नहीं कर देते। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, अगर मान लो आप पेटीएम से कोई पैसा इधर उधर करते हो या फोन पे से कोई पैसा इधर उधर करते हो तो आपके लिए केवाईसी मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है ट्रांजैक्शंस के लिए। तो इसी प्रकार से जो भी आपकी यहाँ पे अर्निंग्स होगी, जो भी आपके सेटलमेंट्स होंगे, वो होंगे आपकी केवाईसी को कंप्लीट होने के बाद। तो आप यहाँ पे बिल्कुल भी मत डरना कि आपके केवाईसी डिटेल्स मांगी जा रही है, आपसे डॉक्यूमेंट्स लिए जा रहे हैं तो आपके साथ कोई फ्रॉड या स्कैम हो जाएगा। कॉस्मोफीड काफी ट्रस्टेबल प्रोडक्ट है और काफी ट्रस्टेबल प्लेटफॉर्म है, आप इस पे ट्रस्ट कर सकते हो। एंड अगर आप यहाँ पे अपने प्रोडक्ट को बेचोगे तो फिर आपको केवाईसी डिटेल्स देनी पड़ेगी, बिकॉज आप अगर अपना पैसा बैंक में लोगे तो वो आपके लिए रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे आप पढ़ सकते हो complete the simple KYC process below to activate pay out to your bank, ठीक है। तो आपको अगर पैसा लेना है आपके बैंक अकाउंट में तो आपको यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट करनी पड़ेगी, ठीक है। तो आई थिंक दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से आपको प्लेटफॉर्म बनाना है कॉस्मो फीड पे एंड उसके बाद आपको किस प्रकार से digital product यहाँ पे लिस्ट करना है। आई थिंक वो आपको कंप्लीट प्रोसेस समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों हम चलते हैं लास्ट स्टेप पे, how to earn 35 to 75,000 per month. आप इस प्रोडक्ट को बेच के 35,000 से 75,000 रुपए महीना कैसे कमाएंगे वो जानकारी मैं आपको दे देता हूं। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए आपके पास दो ऑप्शन है। पहला तो होता है दोस्तों आपके लिए ऑनलाइन प्रमोशन यूजिंग एड्स और दूसरा होता है online promotion using organic views. ये आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। कैसे होते हैं मैं आपको बता देता हूं। देखिए आपका ये जो digital product है ना, ये पेमेंट पेज है ना, इस पेमेंट पेज के को अगर आप प्रमोट करना चाहते हो, ये जैसे मैं इसको व्यू करता हूं तो ये देखिए इस प्रकार से आपके पास ये वाला जो है पूरा का पूरा पेमेंट पेज आता है। जैसे दोस्तों यहां पे कोई अपनी डिटेल डालेगा, फोन नंबर डालेगा एंड डिटेल डालेगा, यहां पे देखिए एक सौ उनचास रुपए का जो अमाउंट है उसको कलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। एंड यहाँ पे आपको कोई पेमेंट गेटवे अपनी तरफ से नहीं लगाना, ऑटोमेटिकली ये पेमेंट गेटवे कॉस्मो फीड की तरफ से लग के आएंगे। जैसे आपका केवाईसी कंप्लीट होगा आपका पेमेंट गेटवे यहाँ पे ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाएगा। अब मेन इंपॉर्टेंट चीज है, यहाँ पे जब भी कोई बंदा अगर इस प्रोडक्ट को परचेज करेगा तो वो दो तरीके से आता है। पहला तो आप इस प्रोडक्ट पेज का प्रमोशन करो फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे। आपने फेसबुक या इंस्टाग्राम पे कई सारे digital product के ऐड देखे होंगे, मैं यहाँ पे साइड में आपको दिखा दूंगा, जिसमें आपने देखा होगा कि कई आपके पास कैंडलस्टिक पैटर्न्स को बाई करने के, आपके पास कई सारे वीडियोस के रूप में, कई सारे इमेजेस के रूप में एड्स आते हैं और उन एड्स को अगर आप क्लिक करते हो तो आप digital product वाले पेज पे पहुंच जाते हो। वैसे सेम आपको करना पड़ेगा, आपको एड रन करने पड़ेंगे इनके। जब आप एड रन करोगे तब आपके पास ट्रैफिक आएगा और जिन लोगों को इंटरेस्ट होगा इसके अंदर वो इसको परचेज करेंगे। दूसरा होता है कि अगर मान लो आप कोई स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट हो या फिर आपने कोई ऐसा वीडियो बनाया जिसके अंदर आप स्टॉक मार्केट की कोई डिटेल दे रहे हो, तो आप यहां पे अपने इस पेज का जो लिंक है ना वो आप अपने वीडियोस के अंदर भी दे सकते हो। उससे क्या होगा, जब भी कोई बंदा इस वाले पेज पे आएगा और वो कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न्स को परचेज करना चाहेगा, वो अपना पेमेंट करेगा और वो जो कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न है उसको डाउनलोड करके निकल जाएगा।
तो ये था दोस्तों आज का कंप्लीट वीडियो, जिसके अंदर चार स्टेप में मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से आप लो इन्वेस्टमेंट के साथ घर पे बैठे-बैठे digital product selling business को स्टार्ट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का ये वीडियो आपने कंप्लीट देखा होगा और जो पूरा प्रोसेस मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया वो आपको समझ में भी आ गया। अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जाना, अपना नाम, अपनी सिटी का नाम और आप ये बताना कि आपने वीडियो पूरा देखा है या नहीं देखा। इसके अलावा इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको एक और इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं। दोस्तों मेरा नाम राहुल है, मैं एक डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट हूं। अगर आप मेरे से डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स करना चाहते हैं या फिर आपके पास कोई बिजनेस है, आपके पास कोई कंपनी है, आप उसके लिए बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग सर्विस लेना चाहते हैं तो आप हमारी टीम को कॉल कर सकते हैं। यहां पे मैंने आपको नंबर दे रखा है, इस नंबर पे आप हमारी टीम को कॉल कर सकते हो और हमारा जो भी डिजिटल मार्केटिंग कोर्स है या फिर जो भी हमारी सर्विसेज है उनकी जानकारी आप ले सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आज की इस वीडियो को पूरा देखने के लिए, मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।